प्रिपक वर्मा टोड़े वी अन्टोनियम और सिनोनियम लेकिन दियर फ्रेंड्स आज एंटोनियम और स्टार्ट करने से पहले आपको वर्ड्स की एक बेसी एंडेस्टेंडी के वारे मालूम होने बहुत जरूरी होता है तो सबस ör्ट टोड़े यह इंडेस्टेंडी के आपको यह पता होना चाहिए कि आगर आपके सामरे में बाइक वर्र के सब्सक्राइब की ऑट दो चिज़ा पता होने जरूरी होती है इसके बाद अगर बो वर्ड, adjective की फूर्म में लिखा है थो आप पता होना चाहिए कि हम उसे noun किस तरय से बना सकते हैं थे कि अगुसे अज़गर से word किस तरह से बना सकते हैं सब्सकरों देखें इस चीज़ के बारे में पता होने से लिखेंश को तो जो बागी की वर्ड होते हैं like noun like adjective like adverb etc तो उनका मीनिय आप कही ना कही है ना खुद बाखुद अपने तरीके से पता लगा सकते हैं तो आज सबसे पहले मैं आपको यह बताना जा रहा हूं कि हम किस भी वर्ड को noun में किस तरह से convert करते हैं और हम उस वर्ड की पेचान किस तरह से करते हैं कि यह adverb में लिखेय है ना सबसे अच्छा अगर मैं आपसे बात करता हो कि what is noun noun क्या होता है देखे noun का मतलब होता है जिस भी चीज को हम देख सकते है या फिर feel कर सकते है that is called noun जैसे मैंने आपसे बात किया कि hot, गर्मी ठीके या गर्म इस चीज को आप feel कर सकते है तो that is called noun आप मुझे देख सकते हैं तो मैं भी क्या हूँ अगर मैं बात करता है what is adjective तो देखे adjective का मतलब होता है जो इस noun की quality बताए जो noun की quality होता है उसको हम बोलता है adjective इसको बोलता है adjective का मतलब होता है कि जो भी word किसी भी काम को करने का एक manner या एक तरीका या एक धंग शो करता है उसको हम बोलता है adjective इतना समझे मारा आपको तो आगे सबसे पहले हम word की बात करते हैं माली जी आपके सामझे एक word लिखा at अब मुझे पता है भई at का मतलब होता है काम करना ठीक है activity करना और अभी आपने सीखा है कि जो भी word किसी भी activity वो रिपर्जेंट करता है that is called word तो मैंने आपके लिखा word अम आले जीए मुझे वर्फ को एक नाउन में convert करना है इसे इक नाउन में तो नाउन में convert करने के लिए मैंने basically क्या किया इस एक्ट के ठीक तुरंत बाद मैंने यहां पर add किया I.O.N. और यह मन गया यहां पर action अब अगर नाँ से बुच्छता हूं कि यहां पर action का मुतलब क्या होगा अब हम सोचें कि यहां का activity तो होनी रही है तो basicly act का मुतलब क्या था काम करना और यहां पर action का मुतलब होगा काम केबल काम क्योंकि हमें यहां फिलते activity को represent नहीं करना है आप exist BFA और मुझे पता आए की जो वे नहीं को तो मतलब ही होता है कि अरली को आप udah करणा इसी नहीं को मुझे इस उसके करना है ज्यक्ति पर्म में मैंने क्या किया फोर्ति सकते हैं एड किया आई वी ए और लिए बन गया है वह ने फूर्तेला मैं आप से बात करता हूं कि है मेरा फ्रेंड बहुत ऑ्सरा है तो ऑप मेरे एक क्या होगा फोर्तिला हुआ अब देखें हैं पर आपसे बात करो नो कि अगर बोलाव और कि एं, इसका पुसे एडवड़ के लाश्मना का लिखाओ ऑड मैं आज फूला का यान इस एक्टिव गर स्वाद ही जारी हमेशा यरा हम आज सबसें इंस तो उसको हम बोलेंगे एड़वर, और अगर मैं आप से बुच्छों कि इसका मतलब क्या होगा, तो आप बेसिकली मुझे बोलेंगे, कि एक्टिवली का मतलब होगा, कि फूर्तील, फूर्तीले धंग से, जैसे आपने कोई काम किया, वहते तेजी से, फूर्तीले धंग से, त लिखा हुआ है, बिलेगा, तो वह क्या होगा हमेशा, एड़वर, तो देखें, हम डैस बात करते है, कंसीडर, कंसीडर का मतलब होता है, बिचार करना, अब देखें, कंसीडर के बाद, अगर आई, ओ, एड़ गरता हूँ, मुझे पता है, कि जिस भी वर्टिकल आज में, आई कोन एड होता है, उसको हम क्या बहुते है, देखें, कंसीडर के बाद में आप इन ती जएंगह, इस वर क्या आड़िके है, कि एबल, आप मुझे बोलेंगी विचार करने योग्य है तो जो भी चेज विचार करने योग्य होगी उसको हम क्या बोलेंगे अब आप देखिए हमने पढ़ाया कि हम हमेशना एड्जेक्टिव में कुछ एड करके उसको क्या होनाते है एडवर्ब तो मैंने अपके करा करा कंसीडरेबली यादिके हमेशना फ्री आपके लाश्ट में आप लवाई और अपने पढ़ा है कि जिसभी वर्टिकल आस्ट में आप लवाई एड करते हैं उसको हम बोलते हैं एडवर्ब इत्रा समझ आप अब आप अपरी नोट बुक बे ये चीज कर सकते हैं कि जिसभी वर्टिकल आस्ट में एबल लिखा होगा होगा देट वूड बीकॉल एडवर्ब इस वे इतना समझें मारा है ने घिए जैसे यहां ते लिखा है अ-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t-e-t होता है उपस्थित होना अटेंशन याली कि यहां पर भी मैंने इड किया है इड किया है और हमें पता है कि जिस वर्ड ग्लास में इड करते हैं बोलता है अड्यक्टिव और य वाल तो हमेशा एडवर भी होते हैं लेगन देखिये ऐसा नहीं है कि 100% हमेशा य वाले एडवर ही होते हैं लेकिन 95% जो भी जिस भी वर्ड ग्लास में अलवाई लिखावा होगा जैट वोड बी कोड एडवर अगर मैं आज से बात करूं तो डिफर कम तलब होता है अलग होना डिफरेंस डिफरेंस कम तलब क्या होता है अलग तो देखों अब आपको यह चीज याद हमेशंये है तो देखें में अधियार को बता है कि जिनके १। नच में एईब कि एन सीई एन एंटी किया एन सीई आपको एग थोड़ेशे डीडिस्टे डीड डीड डीडवलप करनी है उन सब्सक्राइब क्या बोलते है एज्चेक्टिव नहीं नाउन वोलते है तो देखे students मैं आपको एक तरीका और बता बताने जा रहा हूं कहीं बार क्या होता है देखे यह तो एक रटा रटा ऐसा method था कि आपने पढ़ाए कि ION के लास्ट में अगर तो देखे कई बार क्या होता है कुछ वर्ड समय सामने ऐसे लिखे रहते हैं कि जिनको देखके हमें थोड़ा सा इस तरह से समझने मुश्किल होती है तो उसका तरीका यह होता है आप उसका exactly meaning Hindi में निकालने ट्राइए कीजिए कैसे देखी कैसे ब्यूटिफाइए चिक है यहां पर क्या लिखाए वर्ड ब्यूटिफाइए का मतलब होता है सुंद्र बना यहां कि क्या और activity हो रही है तो मैं से किया बोलगा यहां पर इसको बढ़़ अब देखरें से हमें लिखा है beauty इस के लास्ट में लिखा है ब्यूटिफूल और इ सूनलता है, तो सूनलता है सूनलता, होता अच थील कर सकते है अर व थंध कर सकते हैं जिसदी स्वी चीज़ कुर मुझी revenue क्यों होते हैं या फिर देख सकते हैं उसको हम बोलते हैं मैंने अब लिखा भी तो का भीफूड लग क्यों होता है सुंदर और आपको पता है कि जो भी वर्ड किसी नाउन के रहा क्या थे जैसे मैंने कहा कि आपको हमेशे एक बात करते हैं कि जब भी आपको कोई वर्ड की फॉर्म में करना है ना तो करने के लिए सबसे पहले ना आपको उसका एड्यक्तिव बनाना पड़ेगा यानि सीधा सीधा सान मतलब यह है कि आज coping कर सकते हैं या फीर आप एड्यक्तिव से से सभूंसे आउं बनालोगें आपको कभी वर्ज करना है तो सबसे को लूげ फिसका वर्ज्क ने चाहिए और आप उसको इतना समय ना भी वड् Люб तो इसका मतलब होगा? Not Huh This Out खुद सठाई कीजेए खुद से है बताएं किया होसा फ्रस्का प्रिवर देखे त्ट्रेंट कंप्लब में होता है और फिरी कंप्लब होता है यहां पर आड्यक्ट को बोलेंगे आजाग ठीक है कि जैसे मैंने बूला कि यह दा लूर दा लायन इस फिर इंद से या निकि जो छीड होता है तो क्या तो तो फ्री वर्ड्ट क्या कर रहा है ? फ्रीवर्ड उस लायन की quad और हमें है हमें पता है कि हम अगर रग्टेक्टिइंग के last में या करते हैं तो असको कैंज है? रखेंगहा होता है भीजबल हो रहा है , आपको你 की प्राम लिखा हुआ है हम git़ süते हैं यानिकि जो भी एक वर्ड का कॉंबिनेशन किसी भी वर्ड के लास्ट में एड होता है उसको हम बोलता है अगर यही कॉंबिनेशन अगर इस वर्ड से पहले एड होता है तो हम इसको बोलते हैं आपर प्रेफिक्स तो देखिए यहां पर जितने भी वर्ड लिखे हैं सबकी आपको आज थोड़ा सा एक आडिया पता चला होगा आपको कि बेसिकलिए हम किसी भी वर्ड को आड वर्ड तभी बना पाएंगे जब वो लिखा होगा अड्यक्टिव में हम किसी भी वर्ड को अड्यक्टिव में तभी बना पाएंगे जब वो यह तो लिखा होगा नाउन की फॉर्म में या फिर वो लिखा होगा वर्ड की फॉर्म में तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही रखते हैं और इससे बाकी का जो हम एंडोनेमेंट सुनेरिम डिसक्स क कर सकते हैं कर सकते हैं